हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने जीवन का आनंद ले रहे होंगे। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, इसीलिए कभी भी किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने के पहले अपने इन्वेस्टर की सलाह ज़रूर लें और अपनी डीप एनालिसिस उस पर कर लें। अभी हम जिस शेयर की एनालिसिस करेंगे वो है Yes bank लिमिटेड, ठीक है। और ये जो चार्ट पैटर्न आपके सामने दिख रहा है ये है ईयरली चार्ट, ठीक है। तो ये ईयर टाइम फ्रेम पे है, तो आपको दिख रहा है कि ये जब दो हज़-, दो हज़ार पाँच एक जनवरी को जब ये लिस्ट हुआ था, ठीक है, उसके बाद से ही ये ऊपर जाने की कोशिश किया है और बहुत ही अच्छा खासा शानदार पैटर्न बनाता है। एक बार ऊपर गया, नीचे आया एंड फिर यहाँ पे हॉल्ट किया, फिर ऊपर गया, फिर ऊपर गया के फिर हॉल्ट किया एंड फिर ऊपर गया। एंड उसमें कुछ बहुत ही ख़राब न्यूज़ आया एंड न्यूज़ आने के बाद ये लगातार एक दो तीन साल नीचे आया है, ठीक है। और जब ये नीचे आ रहा था तो ये जो कैंडल है, ठीक है, इसका, इसकी स्ट्रांगनेस आप यहाँ कैंडल से ही देख सकते हैं, कितना बड़ा कैंडल है और कितना स्ट्रॉन्ग कैंडल है। सेकेंड कैंडल उससे भी ज़्यादा बड़ा और इस उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन जो थर्ड कैंडल है वहाँ पे जो सेलर्स हैं इन दोनों के कंपैरिजन में वो बहुत कम हो गए हैं, ठीक है। एंड जो ये दिस ईयर का जो कैंडल फॉर्म हो रहा है, ठीक है, ऑलरेडी एट मंथ जा चुके हैं, लेकिन जो कैंडल की, अ, स्ट्रांगनेस है आप देख रहे होंगे वो छोटा हो गया है, बहुत ही ज़्यादा छोटा हो गया है। अभी लोग इसमें अपनी पोजीशन एग्जिट नहीं कर रहे हैं और लोग यही देख रहे हैं कि इसमें कब अपनी पोजीशन बना सकते हैं। Yes bank के बारे में ढेर सारे न्यूज़ हो सकते हैं मार्केट में, मैं न्यूज़ ज़्यादा प्रेफर नहीं करता, मैं चार्ट पैटर्न ही देख के आ, ये अंदाज़ा लगाता हूँ कि इस शेयर में क्या चल रहा है। तो टेक्निकल एनालिसिस आपको हर चीज़ बताता है, प्राइस एक्शन से आपको हर चीज़ पता चल जाता है कि, आ, स्टॉक में, शेयर में क्या चल रहा है। तो ये जो शेयर है अभी, ठीक है, जैसे कि इस महीने, इस साल में सिर्फ चार मंथ बाकी हैं, तो कुछ भी हो सकता है, चार महीने बहुत ही ज़्यादा होते हैं मोमेंटम के लिए। लेकिन अगर कंपैरिजन करें पिछले कैंडल से तो बहुत ही छोटा कैंडल है। एंड देख सकते हैं जो अपना ये ऑल टाइम लो था, ठीक है, ये जो कैंडल का लो है और ये जो कैंडल का लो है वो लगभग सिक्स पॉइंट फोर ज़ीरो के आसपास है, ठीक है। तो वहाँ पे अभी गया नहीं है ये शेयर, अभी जो ट्रेड कर रहा है ये ग्यारह रुपये ज़ीरो फाइव पैसे पे कर रहा है। तो हम छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे और अच्छे से क्लियर होगा। ये मंथली टाइम फ्रेम है और मंथली टाइम फ्रेम पे, ठीक है, ये होल इसका लाइफ जर्नी का यहाँ पे ये चार्ट आ गया है। और ये देखिए यहाँ पे जो शेयर्स थे, ये जो सेलर्स थे, जब जब ये ऊपर जाता है तो इसको सेलर क्या करते हैं, सेल करके अच्छा खासा मुनाफा कमाते हैं, या जो बायर्स पहले से ट्रैप होते हैं वो अपना पोजीशन स्क्वायर ऑफ करते हैं। ऐसा ही आपको करना चाहिए। किसी शेयर में अगर आप ट्रैप हो गए हैं तो आपको वेट करना चाहिए। जब पहली बार वो जब पहली बार नीचे आए तो आपको एग्जिट नहीं करना चाहिए। जब फिर से इसमें बायर्स एंट्री करते हैं और इसको सोचते हैं ऊपर जाएगा, अगर ये बाउंस बैक करता है तो उस समय आपको अपना पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर देना चाहिए, क्योंकि अगर कोई न्यूज़ है, बैड न्यूज़ है और बहुत तेज़ी से इसकी तरह नीचे आया है तो उसके ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो अभी यहाँ पे बायर्स, ठीक है, एंट्री कर रहे हैं, सेलर्स जा रहे हैं। यहाँ से आपको इन कैंडल से पता चल रहा होगा ये जो सेलर्स हैं, ठीक है, ये देखिए कितनी स्ट्रॉन्ग सेलिंग हुई है यहाँ पे, उसके बाद जो सेलिंग हुई है कम हुई है एंड अभी एकदम ख़त्म हो गई है। और जो भी सेल और बाई का जो कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं बहुत छोटे फॉर्म हो रहे हैं, इसका मतलब इस शेयर में अभी जो भी वॉल्यूम जनरेट हो रहा होगा बहुत कम जनरेट हो रहा होगा, इसीलिए इसमें ज़्यादा मोमेंटम नहीं है। तो बायर्स भी नहीं है, सेलर्स भी नहीं है। अभी हो सकता है सभी ये सोच रहा हूँ यहाँ से ऊपर चला जाए या यहाँ से नीचे और चला जाए, इन डिसीजन है इस शेयर में। तो हमें क्या करना है, हमें अच्छे मौके की सिर्फ तलाश है। हम एक छोटा सा stop loss लगाएंगे एंड अब एक पोजीशन लेंगे एंड प्रोबेबिलिटी के हिसाब से जहाँ पे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होगी उस साइड हम ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो वीकली टाइम फ्रेम पे अभी हम आ गए हैं और यहाँ पे थोड़ा और अच्छे से क्लियर होगा कि क्या हो रहा है। फर्स्ट टाइम यहाँ पे आया, ठीक है, ऊपर जाने की कोशिश की एंड फिर से नीचे की ओर आ रहा है। अभी जब नीचे की ओर आ रहा है तो ये जो लास्ट टाइम का ये जो सपोर्ट जहाँ पे लिया था इस कैंडल ने, ठीक है, हैमर टाइप कैंडल बना है, यहाँ से थोड़ा सा चेंज आया था एंड यहाँ आने के बाद फ्लैग बना के फिर से ऊपर अच्छा खासा गया था ट्वेंटी रुपीज़ एटी पे एंड फिर से इसमें एक सेलिंग आई एंड उसको फिर से नीचे लेके आ गया है। लेकिन गुड न्यूज़ इज़ कि यहाँ पे जो सपोर्ट लिया था, ठीक है, कभी भी कोई शेयर शेयर अपने फर्स्ट टाइम जब आता है अपने सपोर्ट पे तो उसको रिस्पेक्ट करता है, ठीक है, उसे क्या करेगा, रिस्पेक्ट करेगा। एंड ये आपको दिख रहा होगा लगातार नीचे आ रहा है, तो हो लगता है यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी फॉर्म हो रही है, हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी फॉर्म हो रही है, वीकली चार्ट पे आपको दिख रहा होगा। तो हमें क्या करना है, हमें वेट एंड वॉच करना है, ठीक है। अगर आपके पास बहुत पैसे हैं, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मैं बताऊंगा आपको सही जगह कहाँ पे आपको एंट्री लेनी है और आपका टारगेट क्या होगा, लेकिन अभी वेट करिए। और हमारे रिटेल यूज़र के लिए क्या करना है, हमें कहाँ पे अपनी पोजीशन बनानी है वो मैं बताता हूँ। यहाँ पे मैं ये बोलना चाहता था जो ये फर्स्ट टाइम आके इस पे जब सपोर्ट लिया था तो ये जो कैंडल ब्रेक हुआ है ये ऑलमोस्ट उसके ऊपर या उस सपोर्ट के पास ब्रेक हुआ है। तो देखने वाली बात ये होगी अभी जब ट्रेडिंग मंडे से स्टार्ट होगा तो ये किस तरफ उसे ब्रेक करता है। और छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे, जब हमें बड़ी पोजीशन अगर यहाँ लॉन्ग टर्म के लिए किसी शेयर में इन्वेस्टमेंट करना होता है तो हम क्या करते हैं, बड़े टाइम फ्रेम से छोटे की ओर आते हैं। मंथली पहले देखते हैं, फिर वीकली देखते हैं एंड फिर डेली टाइम फ्रेम पे देखते हैं। और जब हमें एंट्री लेना होता है तो और छोटे टाइम फ्रेम पे हम जाते हैं। तो ये है डेली टाइम फ्रेम, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम पे ये ये जो ट्रेंड लाइन है इसे हम सही कर लेते हैं और ये जो ट्रेंड लाइन है ये यहाँ पे आ रहा है, ओके, ठीक है, परफेक्ट। अभी देखिए अभी क्या है ये ट्रेंड लाइन, और यहाँ पे क्या देख के लग रहा है कि अगर इसे ऊपर जाना है, इस शेयर को अगर ऊपर जाना है तो इसे क्या करना चाहिए, यहाँ से एक, यहाँ से क्या करना चाहिए, यहाँ से ये कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर देना चाहिए और ये जो सपोर्ट है इलेवन रुपीज़ का, इसके ऊपर ट्रेवल करना चालू कर देना चाहिए, ठीक है। अगर इसे ऊपर जाना है तो इसके ऊपर ही ये क्या करना चाहिए, यहाँ पे ही ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर देना चाहिए। थोड़ा टाइम लगेगा, हो सकता है बायर्स यहाँ पे एक्यूमुलेट होंगे और बहुत धीरे-धीरे जाएगा, क्योंकि अभी क्या है ये छोटा शेयर है और जब इसमें थोड़ी सी स्पाइक मिलेगी, ये जो ट्रेंड लाइन है इसको जब ये क्रॉस करेगा तो बहुत तेज़ ऊपर जाएगा, ठीक है। फिर इसको पकड़ना मुश्किल हो जाएगा अगर ये ऊपर की ओर जाता है तो। और जो अपना पहला टारगेट होगा वो डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से फोर्टीन रुपीज़ का होगा, ठीक है। ये जो यहाँ पे लो बनाया था, हाई बनाया था, क्योंकि आने वाले समय में जब जब ये ऐसे पॉइंट पे आएगा तो उसे रेजिस्टेंस मिलेगा और वो जब र-, जब रेजिस्टेंस मिलेगा तो नीचे जाएगा और लास्ट टाइम जो रेजिस्टेंस था वहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर आएगा, ठीक है। इस तरीके से ये मूवमेंट करेगा आने वाले फ्यूचर में। तो हमें क्या करना है, वेट एंड वॉच करना है अभी। और अगर छोटी सी पोजीशन हमें बनानी है तो मैं बताऊंगा अभी, और छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आपको कहाँ पे बनाना है। तो ये, ये सिनारियो है, अगर ऊपर यहाँ से इसको निकलना है तो इस तरीके से ये ऊपर जा सकता है, ठीक है। अगर इसे नीचे जाना है तो ये चलिए देख लेते हैं हम, हमें अपना पोजीशन कहाँ बनाना चाहिए। तो हम थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पे आ गए हैं, एकदम छोटे टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे हमें ऐसा दिख रहा होगा कि ये नीचे आ रहा था, नीचे आने के बाद ये जो फर्स्ट टाइम इसने टेन पॉइंट फाइव रुपीज़ यहाँ पे टच किया है, उसके बाद यहीं से कंसोलिडेशन इसमें चालू हो गया है, ठीक है। अब ये जो है पैटर्न, ठीक है, यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे ट्रेंड दिख रहा है, यहाँ पे उसका फ्लैग दिख रहा है। तो ये पोल हो गया और ये फ्लैग हो गया। तो ये जब फ्लैग से अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो वेल एंड गुड है, तो हम अपनी पोजीशन बनाएंगे। अगर ऊपर की तरफ इस फ्लैग से निकलता है, ठीक है, आपको यही देखना है थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे लगा के मंडे को कि ये ऊपर की तरफ जा रहा है कि नहीं। अगर ये ऊपर की तरफ निकलता है तो हम क्या करेंगे, ये जो लाइन है, ठीक है, इलेवन रुपीज़ का अपना stop loss रखेंगे और ये इलेवन ट्वेंटी फाइव या इलेवन थर्टी पे अगर हमें मिलेगा तो हम इसको बाई कर लेंगे। तो अपना जो stop loss रहेगा वो बहुत कम का रहेगा, लगभग ट्वेंटी पैसा या ट्वेंटी फाइव पैसा, इससे ज़्यादा stop loss मत लगाइए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है परसेंटेज में और ये छोटा, काफ़ी छोटा शेयर है तो ट्वेंटी फाइव पैसे का भी stop loss बहुत बड़ा होता है, ओके। तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। और जब यहाँ पे ये ब्रेकआउट दे के इसे निकलेगा, ठीक है, तब हम क्या करेंगे, अपनी पोजीशन इसमें बनाएंगे। अभी नहीं बनाएंगे, उस समय हम अपनी इसमें पोजीशन बनाएंगे, उसके पहले हम अपनी पोजीशन इसमें बनाएंगे नहीं। और अगर ये नीचे के साइड ब्रेकआउट देता है, ठीक है, अगर ये नीचे के साइड ब्रेकआउट देता है, यहाँ जाता है ऐसे टच करके, अगर ये नीचे के साइड ब्रेकआउट देता है तो बिल्कुल इसमें छुइएगा नहीं इस शेयर को अभी, और ये हो सकता है आने वाले समय में ऐसे करके और नीचे जाए, ठीक है। और जब ये शेयर का बॉटम आ चुका है तो नीचे कोई स्पेस नहीं है ज़्यादा, दस रुपये का स्पेस है तो दस रुपये भी बहुत होते हैं। अगर एक हज़ार शेयर लेते हैं और पाँच पे जाता है तो आपका पाँच हज़ार का सीधे पचास सीधे पाँच फिफ्टी परसेंट का आपको लॉस होगा। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा, जिस तरफ ये नीचे की ओर अगर ब्रेकआउट देता है तो हम इसे छुएंगे नहीं, अगर ऊपर की ओर ब्रेकआउट देता है तो हम 25 या 20 पैसे का stop loss लगा के इसमें अपनी पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। मैं आपको बोलूँगा किसी भी शेयर के न्यूज़ के पीछे मत जाइए, हमेशा चार्ट एनालिसिस आप प्रेफर करिए, क्योंकि आपको यहाँ पे एक सटीक, आपको एक क्लियर व्यू मिलेगा कि कहाँ पे हमें अपनी पोजीशन बनानी चाहिए और कहाँ पे अपना stop loss ट्रेल करना चाहिए। अगर आप न्यूज़ के पीछे जाएंगे तो आप कभी-कभी बहुत बार ऐसा होगा फंस जाएंगे उस चीज़ में, ठीक है। आपको पता नहीं होगा वो शेयर कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, किस लेवल पे ट्रेड कर रहा है, हाई है लो है, या stop loss लगाने की जगह है नहीं, और आप उसमें एंट्री लेंगे लेंगे और आप उसमें फंस सकते हैं। बहुत लोग ऐसे फंस जाते हैं, एकदम हाई पे जाके शेयर को बाई कर लेते हैं, ठीक है, और वहाँ से वो शेयर रिटर्न आने वाला होता है। देखिए, जब भी मार्केट में कोई न्यूज़ होता है तो जो चार्ट पैटर्न हुआ है वो पहले ही उसको प्रिटेंड कर चुका होता है, उसमें पहले ही मूवमेंट आ चुकी होती है, उसके बाद वो से जो न्यूज़ है वो मार्केट में आता है। तो इसीलिए न्यूज़ से बचिए, ठीक है, और चार्ट पैटर्न को और चार्ट एनालिसिस को ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए अगर आपको अच्छा खासा पैसा बनाना है मार्केट से तो। stop loss हमेशा रखिए, भले ही आपके पास कितने भी पैसे हों, लेकिन stop loss हमेशा रखिए। stop loss के बिना ट्रेड करेंगे तो आप प्रॉफिट में नहीं रहेंगे, ठीक है, हमेशा लॉस में ही रहेंगे। अगर आपको प्रॉफिटेबल बनना है तो stop loss लगाइए एंड अपना stop loss हमेशा ट्रेल करिए। यहाँ पे मानिए अपना फर्स्ट टारगेट ट्वेल्व रुपीज़, अगर छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से देखा जाए, बहुत शॉर्ट टाइम शॉर्ट टर्म का है तो ये यहाँ पे आ रहा है, ट्वेल्व रुपीज़ का आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हज़ार शेयर लेते हैं, यहाँ पे आता है तो हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा, एक रुपये डेढ़ दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से stop loss ट्रेल करके यहाँ पे कर लेना है, अगर आपका काफ़ी छोटा टाइम फ्रेम का टारगेट है तो। लेकिन अगर आप लॉन्ग व्यू देख रहे हैं और इसमें, और देखिए यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना stop loss ट्रेल करते रहना है, क्योंकि अगर इसमें ऊपर का मोमेंटम आ रहा है तो ये नीचे वापस आएगा नहीं, और नीचे आएगा नहीं तो आपका stop loss हिट होगा नहीं। लेकिन अगर इसमें कहीं पहले जैसी ही कोई प्लानिंग हो, जब जब ये ऊपर जाए और नीचे इसको फिर सेलिंग जो अच्छे खासे बड़े सेलर्स हैं वो इसको सेल करके नीचे लाए तो आपका उस समय लॉस ना हो, इसीलिए आपको हमेशा stop loss ट्रेल करना है। तो ये था Yes Bank लिमिटेड, काफ़ी अच्छी जगह पे दिख रहा है। अगर यहाँ पे ये ब्रेकआउट ऊपर की देता है तो अपने लिए एक बहुत ही परफेक्ट प्लेस होगा ये इसमें पोजीशन बनाने के लिए, क्योंकि काफ़ी छोटे stop loss के साथ आपको मिलेगा, आपका पूरा का पूरा ग्यारह रुपये रिस्क पे नहीं रहेगा, ठीक है। सिर्फ बीस या पच्चीस पैसे होंगे जस्ट <clears throat> सोचिए आप ज़रा, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी एनालिसिस है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। आप सभी लोग को चार्ट पैटर्न देख के ही अपना पोजीशन बनाना चाहिए। आशा करता हूँ आपको ये जो एनालिसिस है वो अच्छा लगा हो और आपको समझ में आया हो। किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, और आने वाले समय में ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और <laughs> वीडियो को लाइक करें, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे, जेन्युइन लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और किसी भी शेयर पे आपको एनालिसिस करना है तो कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। इस हॉर्न के लिए <laughs> माफ़ करिएगा, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।